नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Kisan Vigyan पर। तो आज बात कर लेते हैं गेहूं की। तो किसान भाइयों, जैसे फरवरी महीना आ चुका है और जो गेहूं में बालियां हैं, जो दाने हैं, वो पूरी निकल चुकी हैं। तो अब जो स्टेज है गेहूं की, तो इस स्टेज पे स्प्रे कराना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस स्टेज पर जो मच्छर है, भूरा तेला, हरा मच्छर जो है गेहूं में बहुत ज़्यादा आ जाता है और वो दिखाई नहीं देता। वो जो गेहूं की बालें हैं, जो गेहूं के दाने हैं, उसमें अंदर की तरफ वो छिप के बैठा रहता है और वो आपको खेत में तो नहीं दिखाई देगा, लेकिन आप जो उसकी बाल चेक करोगे तो उसके अंदर जो है वो बैठा हुआ दिखाई आपको मिल जाएगा। तो किसान भाइयों, जब आपकी जो गेहूं है वो 20 से 30 परसेंट निसर जाए तो उसमें आप स्प्रे ज़रूर कराएं, क्योंकि उस वक्त होता क्या है, जो मच्छर है, जो तेला है, वो गेहूं में अंदर की तरफ छिप जाता है और वो दिखाई नहीं देता। तो जो आप पहले ही उसमें स्प्रे करा दोगे तो इस ये जो समस्या है, ये समस्या पहले ही ख़त्म हो जाएगी। और जो उसके बाद जो गेहूं निसरने वाली है और जो भी उसके बाद दाने बनने वाले हैं, उसमें जो आपको पैदावार में जो है उसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ने वाला है। सबसे पहली बात ये है, तो आपको स्प्रे 20 से 30 परसेंट में करा लेनी है। अब दूसरी बात कि किसान भाइयों के मन में एक सवाल रहता है कि हम कौन से कीटनाशक की स्प्रे करें जो कि रेट में भी कम पड़े और उसका जो रिज़ल्ट है वो भी अच्छा मिले। तो मार्केट में कई तरह के इंसेक्टिसाइड उपलब्ध हैं, जैसे कि जैसे भूरा और हरा तेले के लिए जो अच्छा टेक्निकल है और अच्छा रिजल्ट देगा भी, थायोमेथोक्सम पच्चीस परसेंट डब्ल्यू जी, ये दानेदार मतलब में आपको उपलब्ध होगा। और एक जो thiamethoxam thirty percent F S liquid में जो टेक्निकल है, ये भी बहुत अच्छा टेक्निकल है और ये सिस्टमिक टेक्निकल है। तो आप इसका एक बार छिड़काव कर दोगे तो इसका 20 से 25 दिन आपको रिजल्ट मिलने वाला है। तो आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं और साथ में आप फंगिसाइड भी इस्तेमाल ज़रूर करें, क्योंकि जो गेहूं के अंदर जो पीला रतवे का जो प्रकोप है वो भी देखने को मिलता है। तो इसमें आप पहले ही इसकी स्प्रे करा दें तो आपको उससे भी छुटकारा मिल जाएगा। तो इसमें आप पीले रतवे के लिए जो Propiconazole 25 परसेंट ई है, उसका आप इसी के साथ मिला करके स्प्रे करवा सकते हैं। तो आपको रिज़ल्ट जो है बहुत अच्छा मिलने वाला है। तो आप इसको भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए इस छोटी सी वीडियो के माध्यम से हमारी जानकारी अच्छी लगे तो हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।